Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के हमारे पहले मैच के बारे में, जो कि ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच तीसरा ओडीआई मैच खेला जाएगा। इसके बाद टी ट्वेंटी के मैचेस होंगे। दो मैचेस ऑलरेडी इनके हो चुके हैं, जो कि ऑस्ट्रेलिया की टीम जीती नहीं बल्कि बहुत आसानी से जीती है, ठीक है। अब देखिए ये जो मैच होगा ना, टीम ऑलरेडी जो है सीरीज जीत चुकी है, तीन ही ओडीआई मैचेस की सीरीज थी। तो आप लोगों को है ना ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इस वाले मैच में काफ़ी बड़े-बड़े चेंजेस देखने को मिलेंगे और पॉसिबिलिटी हाई है कि वेस्ट इंडीज़ की जो टीम है ना, ये भी आपको जो है प्लेइंग इलेवन में चेंजेस करती हुई नजर आएंगी। इस वीडियो में हम क्या क्या देखेंगे, जो चेंजेस होंगे वीडियो मतलब इन दोनों टीमों के अंदर, वो वीडियो में देखने वाले हैं। जो ये मैच खेला जाएगा जिस वेन्यू पे, आ, उस वेन्यू का मतलब रिप, मतलब रिकॉर्ड कैसा है कि यहाँ पे बैट्समैन अच्छा ज़्यादा करते हैं या बॉलर्स अच्छा करते हैं, और अगर बॉलर्स अच्छा करते हैं तो कौन से बॉलर करते हैं और कब करते हैं, ठीक है। और रिसेंट के मैचेस जो हुए मैं उनका भी आपको डेटा देने वाला हूँ। मतलब आप ये मान लो अगर आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो ना, इस वीडियो को आप देखो, प्योर लॉजिकल वे में मैं आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो इस मैच में आपको वन साइडेड विन करवा देगी, और मुझे नहीं लगता है वन साइडेड विन करने के अलावा आपको और कुछ चाहिए होगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना, वीडियो लंबा जरूर होगा लेकिन बहुत काम का वीडियो है। उसके अलावा आपको एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जिस बंदे ने इस वीडियो पे पहला लाइक और पहला कमेंट किया उसको कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि आपको पता होगा मैंने आपको बोला था कि अभी लास्ट जो मैंने वीडियो डाली थी तीन दिन पहले, उसके बाद तो मैं बिजी हो गया था, ठीक है, बट मैं कंटिन्यू करूंगा आज से, सारे मोस्ट ऑफ दी जो अच्छे मैचेस होंगे उनकी वीडियोस कंटिन्यू आएंगी। तो देखिए जो पहले के विनर्स थे ना, सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं, जो पहले के विनर्स थे मैंने शेयर भी किया था टेलीग्राम पे, उनके घर में जो प्राइज है वो पहुंच चुका होगा। मैंने सेंड भी किया था टेलीग्राम पे, अगर आपने ध्यान दिया हो तो देखिए मैंने यहाँ पे सेंड भी किया था कि जो विनर्स है उनके घर पे प्राइज जो है डिलीवर्ड हो चुके हैं, ठीक है। तो गिव अवेज ये मैं आपको बताना इसलिए चाह रहा हूँ क्योंकि जो लोग बोलते हैं ना कमेंट करके भाई प्राइज नहीं मिला, ये है वो है, वो आपकी गलती होती है क्योंकि आप कंडीशंस फॉलो नहीं करते हो। अब जिस बंदे ने इस वीडियो पे पहला लाइक और पहला कमेंट किया ना, उसको कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि वो इन तीन प्रोडक्ट में से एक प्रोडक्ट का गिव अवे जीत चुका है। कुछ नहीं किया, आया और लाइक किया, कमेंट किया पहला और विन कर गया। आप भी कर सकते हो। मैं ये और क्लियर कर दूं, आने वाली मोस्ट ऑफ दी वीडियोस में ये गिव अवे रहेगा। तो मेरे भाई सब्सक्राइब जिसने चैनल को नहीं किया वो जरूर कर ले। अब क्योंकि विनर केवल अभी तक एक ही बना है जिसने पहला लाइक और कमेंट किया है, अभी भी इस वीडियो में दो गिव अवे बचे हुए हैं जो आप आसानी से विन कर सकते हो। अब उनके विन करने के लिए आपको कुछ शर्तों को फॉलो करना पड़ेगा, जिसमें पहला जो मतलब कंडीशन मान लो वो ये है कि चैनल का अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो कर लेना, उसके अलावा वीडियो को लाइक कर देना, एंड उसके अलावा आपको क्या करना है वो हम आगे देखेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट जो कंडीशन है वो है चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। दो गिव अवे अभी भी इस वीडियो में बचे हुए हैं जो मैं आपको आगे बताऊंगा। पहले मैच की चीज़ों को देखेंगे जिसके लिए ये वीडियो आप लोग देख रहे हो, ठीक है। बात करते हैं उसके अलावा टेलीग्राम की। देखिए टेलीग्राम के बात करने की नीड नहीं है, ये एक ऐसी चीज़ है जहां पे आपको फाइनल टीम मिलेगी, फाइनल पिच रिपोर्ट मिलेगी, क्योंकि आप सबको पता है पिच रिपोर्ट फैंटेसी यूजर्स के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
कई बार पिच रिपोर्ट अनएक्सपेक्टेड तरीके से भी चलती रहती है, आपको पता है, कई बार आपकी किस्मत ही बेकार चले तो पिच रिपोर्ट भी अनएक्सपेक्टेड होती रहती है, वरना मोस्ट ऑफ द टाइम जो बंदा पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग टीम बनाएगा वो वो विन करेगा ही करेगा, ठीक है। अब इस वेन्यू का जो सीन है ना पिछले कुछ मैचेस का, वो तो मैं आपको दिखा दूंगा, लेकिन फाइनल किस पिच पे ये मैच खेला जा रहा है, ग्रास कितनी है, फ्लैट है या बिल्कुल स्लो विकेट है, सूखा विकेट है, ये सब आपको फाइनल मूवमेंट पे पता लगेगा जब टॉस होगी, ठीक है। तो टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, मेरी फाइनल टीम यहाँ मिलेगी और जो भी कोई अपडेट आने वाला है वो भी यहाँ मिलेगा। डिस्क्रिप्शन के लिंक से या कमेंट बॉक्स के लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं इस मैच की मेन चीज़ों के बारे में। देखिए ये मैच आपको हॉटस्टार पे लाइव देखने को मिलेगा और तीसरा मैच ये दो मैचेस ऑलरेडी जो है वेस्ट इंडीज़ की टीम हार चुकी है। ये मैच ऐसा मैच है वेस्ट इंडीज़ के लिए कि अगर ये मैच ये हारते हैं तो तीन जीरो से सीरीज हारेंगे। वैसे तो सीरीज हार चुकी है, ऑस्ट्रेलिया जीत चुकी है, तो वेस्ट इंडीज़ की तरफ से भी मोस्ट लाइकली आपको चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, लेकिन पॉसिबिलिटी कम है, लेकिन जो मिलेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। तीसरा ओडीआई मैच होगा, इसके बाद जो है वो टी ट्वेंटी सीरीज स्टार्ट होगी। मानुका ओवल के अंदर यह मैच खेला जाएगा, ठीक है। नौ बजे मैच स्टार्ट होगा। और अगर मैं मानुका ओवल के वेन्यू की बात करता हूँ, सो गाइज यहाँ पे पिछले जो कुछ मैचेस है ना वो आपके स्क्रीन के सामने। इंडिया ऑस्ट्रेलिया का मैच था, तीन सौ दो रन पे सात विकेट, फिर दो सौ नवासी पे दस विकेट गए। फिर ऑस्ट्रेलिया ने तीन सौ अठहत्तर बनाए, न्यूजीलैंड दो सौ बासठ पे ऑल आउट। फिर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने तीन सौ अड़तालीस और यहाँ पे इंडिया तीन सौ तेईस पे ऑल आउट। फिर साउथ अफ्रीका ने चार सौ ग्यारह और आयरलैंड दो सौ दस। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा, ये दस विकेट है, ठीक है। अब आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, यहाँ पे पिछले चारों मैचेस में एक कॉमन चीज़ है और वो ये है कि बैटिंग करने वाली टीम जो है मैच को जीती है। और उसके अलावा भी एक कॉमन चीज़ देखने को मिलेगी, स्कोरिंग पैटर्न बहुत ही तगड़ा है, यानी कि बैटिंग करने वाली जो टीम है, जैसे मान लो ऑस्ट्रेलिया की टीम है, पहले बैटिंग करती है तो आपको ये हाल देखने को मिल सकता है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट। लेकिन अगर मान लो वेस्ट इंडीज ने बैटिंग की तो टक्कर का मुकाबला होगा। अब आप ये नहीं कह सकते हो वेस्ट इंडीज की बैटिंग अगर आती है ना पहले, तो आप ये नहीं कह पाओगे कि यार ऑस्ट्रेलिया जीतेगी, क्योंकि पिच का रोल बहुत बड़ा होता है। अभी यहाँ पे ये ऑस्ट्रेलिया के जो डोमेस्टिक मैचेस होते हैं ना, उसमें भी पिछले दो मैचेस में, मतलब डोमेस्टिक मैचेस की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें भी पिछले दो मैच वो टीम हारी है जो टूर्नामेंट की सबसे स्ट्रॉन्ग टीम थी। कब हारी है? पहले बॉलिंग करके, मतलब उनकी बॉलिंग आ गई थी, आ, तो, ठीक है, तो वो जो है मैच को हार गए। कौन सी टीम है जो टूर्नामेंट की सबसे स्ट्रॉन्ग टीम थी और बॉलिंग की वजह से। तो ये चीज़ आपको देखने को इस मैच में मिल सकती है। अगर वेस्ट इंडीज पहले बैटिंग करती है ना तो टक्कर का मुकाबला होगा, even sixty percent chances of win West Indies के होंगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या ये पिछले कुछ मैचेस का मतलब पिच के कंडीशन वाइज चीज़ें हैं, बाकी अभी की क्या पिच रिपोर्ट आती है वो भी बताऊंगा। और ये भी ध्यान देना, मानुका ओवल में रेन के चांसेस है, तो स्पिनर्स का रोल कम और पेसर्स का रोल ज़्यादा होगा। दोनों इनिंग में पेसर्स का रोल होगा और स्पिनर्स का रोल होगा सेकेंड इनिंग में। सेकेंड इनिंग में तो कंफर्म होगा, ये ध्यान देना, चाहे वेस्ट इंडीज की स्पिनर हो चाहे ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर हो। सेकंड इनिंग में पेसर्स तो वैसे इंपॉर्टेंट है ही, उसमें तो कोई डाउट नहीं है, लेकिन सेकंड इनिंग में स्पिनर्स भी इंपॉर्टेंट है। वहीं पे फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स इंपॉर्टेंट नहीं है, चाहे ऑस्ट्रेलिया के हो चाहे वेस्ट इंडीज के हो, ये ध्यान देना। उसके अलावा वेस्ट इंडीज की फॉर्म का देखिए सिंपल सा मामला है, दो मैच पिछले जो खेले वो हार के आ रही है और ये जीत के आ रही है। ऑस्ट्रेलिया तो पिछले पांचों मैचेस ही जीती है ओडीआई के, दो सौ नब्बे से दो मतलब तीन सौ तक का एवरेज स्कोर है, चालीस परसेंट बारिश के भी चांस है, बैलेंस विकेट है, लेकिन बैलेंस अब वही है, देखिए फाइनल पिच रिपोर्ट आने तो फिर उसके बाद क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे तो मैंने चीज़ें आपको बताई दी है कि बैटिंग कितनी अच्छी हो रही है और सेकंड टीम का क्या हाल हो रहा है। बाकी फिर भी कई बार क्या होता है टीम आ, मतलब आ, जो टीम का कैप्टन है वो अकॉर्डिंग टू पिच कंडीशन आ, मतलब लेता है डिसीजन की बैटिंग करनी है बॉलिंग करनी है। जो पिछला मैच था उसमें नौ विकेट लिए पेसर्स ने और उसके अलावा पाँच विकेट लिए स्पिनर्स ने, ठीक है। देखिए टीम जो वेस्ट इंडीज है इनकी तरफ से एलिक एथेंजी और जस्टिन ग्रीव्स आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। एथेंजी ने पिछले दोनों मैचेस में कुछ अच्छी इनिंग खेली नहीं है, तो वैसे तो चांस कम है, बहुत ही कम, लेकिन ऐसा हो सकता है कि ये लोग इन्होंने केविन हो गया टेडी बिशॉप में, मतलब किसी एक को खिला सकते हैं एलिक एथेंजी की जगह। फिर इसके साथ वन डाउन जो आएंगे वो ओटेली आएंगे। ओटेली ने दोनों मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। शाई होप जो इनके सबसे बेहतरीन प्लेयर है, हालांकि पिछले दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे, बट स्टिल सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर अगर कोई है वो यही है। फिर कैसी कार्टी है, रोस्टन चेज है, Romario Shepherd, Matthew Forde, Alzarri Joseph, Gudakesh Motie और ओशाने थॉमस। ये टीम की एक्सपेक्टेड लाइनअप है। स्मॉल लीग के जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं ना उनमें देखिए फर्स्ट चॉइस होंगे रोमारियो शेफर्ड, स्पेशली पहली बॉलिंग पे, क्योंकि डेथ ओवर्स में आएगा और कंफर्म आएगा, और डेथ ओवर्स के आने का मतलब है विकेट, ठीक है। दूसरा Alzarri Joseph same first bowling पे, पहली बैटिंग आई फिर तो मैं उतना बोलूंगा नहीं, आ, लेकिन पहली बॉलिंग पे ये भी डेथ करेगा। और दूसरी बात ये गुडाकेश मोटी पहली बैटिंग पे इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि सेकंड इनिंग में जो है ना वो स्पिनर्स के लिए ज़्यादा हेल्प होगी। फर्स्ट इनिंग में आप इनको आराम से ड्रॉप कर सकते हो। उसके बाद चौथा प्लेयर रहेगा शाई होप। जो मैंने इन चार प्लेयरों के नाम लिए ना, इवन गुडाकेश मोटी को भी आप फर्स्ट इनिंग में ले सकते हो। ये चारों इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है। मैथ्यू फोर्ड की बात ऐसी है, बैटिंग बैकअप भी देगा और डेथ ओवर्स में तो हालांकि बहुत ही कम चांस है, क्योंकि जोसेफ और रोमारियो शेफर्ड ही आते हैं, तो फोर्ड के मतलब एक दो ओवर आ सकता है, बाकी इनके कंफर्म है रोमारियो शेफर्ड और अल्जारी जोसेफ के पावर प्ले में। और इवन ओशाने थॉमस ज़्यादा चांस रखता है। मैथ्यू फोर्ड और अल्जारी जोसेफ पावर प्ले में कंफर्म है। अगर देखिए इस पे ये क्या नाम है, पिच पे ग्रास रही ना, थोड़ी बहुत भी ग्रास रही तो मूवमेंट होगा, और मूवमेंट होगा तो उस केस में ये दोनों इंपॉर्टेंट होंगे, ये चीज़ ध्यान देना, क्योंकि फिर स्विंग होगी बॉल और विकेट निकलेंगे। लेकिन अगर मान लो पिच बिल्कुल फ्लैट है तो कोई मतलब ही नहीं है, इवन अल्जारी जोसेफ को तो कल, मतलब कंफर्म ही ड्रॉप कर देना, पहली बैटिंग अगर आती है ना इनकी तो बिल्कुल ही कर देना। उसके बाद डेथ की हम बात करते हैं तो शेफर्ड आएगा जोसेफ के साथ, मैथ्यू फोर्ड और ओशाने थॉमस में से कोई एक, मोस्टली थॉमस आएगा, और ये बेंच के प्लेयर है। अब यहाँ से हम प्लेयरों का रिकॉर्ड देखते हैं कि इन इस वेन्यू पे प्लेयरों ने किस तरीके का परफॉर्मेंस दिखाया है। देखिए एलिक एथेंजी ये जो ओडीआई सीरीज स्टार्ट हुई ना उससे पहले का रिकॉर्ड है ये अगेंस्ट का, ठीक है। इसके अभी जो दो मैचेस है उसका तो मैंने स्कोर कार्ड आगे मेंशन किया है, तो इसकी नीड होगी नहीं, आगे मैंने इन दोनों मैचेस का स्कोर कार्ड मेंशन किया है, ठीक है। बाकी ये जो इनका अगेंस्ट का रिकॉर्ड और वेन्यू का रिकॉर्ड है ना, ये इस जो ओडीआई सीरीज आई उससे पहले का है। तो एथेंजी की हम बात करते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर केवल और केवल मैं तभी बोलूंगा जब पहले वेस्ट इंडीज बैटिंग करती है और फ्लैट विकेट रहता है। उसके बाद जस्टिन ग्रीव्स है, बॉलिंग बैकअप देगा, स्मॉल लीग में मैं सजेस्ट करूंगा नहीं, बट फिर भी आप मिनी जेल वगैरह में ट्राई कर सकते हो। ऑटेली की बात आती है, धीरे धीरे खेलेगा आराम से देख के, मिनी जेल में ही ट्राई करना। शाई होप एक बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर, चाहे स्मॉल लीग हो, चाहे मिनी जीएल हो, चाहे मेगा जीएल हो, चारों मतलब तीनों कंडीशंस में आपको इनको लेना है। और शाई होप का देखिए सिंपल सी मैं आपको बता देता हूँ, अगर पहली बैटिंग आती है ना तो कैप्टन भी बना सकते हो, आराम से कैप्टन बना सकते हो। उसके बाद कैसी कार्टी है, फिर रोस्टन चेज है, रोमारियो शेफर्ड है, मैथ्यू फोर्ड और अल्जारी जोसेफ। जोसेफ का रिकॉर्ड ऑब्वियसली बात इंपॉर्टेंट है और बंदे ने मैचेस भी बहुत खेले। और उसके अलावा हम बात करते हैं रोमारियो शेफर्ड की, तो डेथ में आने के कारण बहुत इंपॉर्टेंट। रोमारियो शेफर्ड देखिए दोनों कंडीशन में इंपॉर्टेंट है, पहले बैटिंग आएगी तो बैटिंग बैकअप देगा और बॉलिंग आएगी तो बैटिंग बैकअप तो था ही साथ में, डेथ में और देगा। उसके बाद मैथ्यू फोर्ड की हम बात करते हैं, ये थोड़ा रिस्क फैक्टर वाला कॉल होगा। फर्स्ट इनिंग में जैसे ही पहले बॉलिंग आती है तब तो मैं बोलूँ, मतलब देखिए इनको लेने का सिर्फ एकमात्र रीज़न अगर कोई होना चाहिए ना तो वो ये, क्योंकि बारिश आएगी ना, मोस्ट लाइकली बारिश आएगी तो पेसर्स को हेल्प होगी, वहाँ ये विकेट निकाल सकता है, वरना उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, क्योंकि बड़े मैचेस से अगर टी ट्वेंटी का गेम होता तो ये डेथ में आता। उसके बाद जोसेफ इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जब पहले बॉलिंग आए। मोटी की हम बात करते हैं, सेकंड इनिंग में मस्ट नीडेड प्लेयर होगा, मतलब कंफर्म पिक करना, ये ध्यान देना। उसके बाद ओशाने थॉमस है, दोनों जगह इंपॉर्टेंट है, चाहे बैटिंग आए चाहे बॉलिंग आए, स्पेशली ये भी बॉलिंग फर्स्ट पे ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। हेडन वॉल्श, केवम होक, टेविन इमलाच और वहीं पे टेडी बिशॉप, ये चार प्लेयर है जिसमें हेडन वॉल्श ने मैचेस खेले, जिसके तीन मैच में सात विकेट है। चांसेस तो हालांकि बहुत ही कम है क्योंकि पेसर्स के लिए ज़्यादा और स्पिनर्स के लिए कम हेल्प है यहाँ पे। पिछले मैच में जो टीम के हाईएस्ट स्कोरर, अच्छा ये लास्ट वाला मैच है और ये, मतलब जो पहला मैच था वो तो ये है और जो सेकंड लास्ट मैच था वो ये है, ठीक है। शाही होप का 109 रन का स्कोर नहीं है, मैं ये भी क्लियर कर दूं। ये, आ, ये एक चीज़ ध्यान देना, ये जो स्कोर कार्ड अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हो ना, ये वेस्ट इंडीज का वो वाला स्कोर कार्ड है जो ऑस्ट्रेलिया का मतलब जो मैच था उससे अलग है। मतलब ये वाला जो मैं, ये जो स्कोर कार्ड अभी आप देख रहे हो ये तो हो गया फर्स्ट ओडीआई का, और जो ये ओडीआई मैच स्टार्ट नहीं हुए थे, जैसे अभी ये पहला ओडीआई मैच है तो उसका तो स्कोर कार्ड जो है मैंने मेंशन कर दिया। अब जो उससे पहले का मैच था ओडीआई का, उसका स्कोर कार्ड आपके स्क्रीन के सामने है, जिससे आप आइडिया लगा सकते हो कि देखिए यहाँ पे कि बैट्समैन कब किस तरीके से बैटिंग के लिए आ रहा है। शाई होप देखिए मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और क्योंकि जिस तरीके से मैंने अभी आपको बताया कि बैटिंग में अगर फ्लैट विकेट रहता है, हालांकि पॉसिबिलिटी ज़्यादा ही है फ्लैट विकेट की, तो एथेंजी भी इस तरीके की इनिंग खेल सकता है, ठीक है। और रोमारियो शेफर्ड तो है ही इंपॉर्टेंट, देख सकते हो बैटिंग से भी 48 रन और बॉलिंग आप देखोगे तो वहाँ पे भी दो विकेट, ठीक है। ये मतलब ओडीआई सीरीज स्टार्ट होने से पहले वाला मैच है।
सेकंड टीम जो है वो ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया के आपको पता ही है कि चांसेस बहुत हाई है विन के। और इनकी तरफ से मैंने आपको एक बात बोली थी कि चेंजेस भी हुए हैं टीम में। तो देखिए टीम में जो चेंजेस हुए हैं ना, वो पहला चेंज तो ये कि जो एडा क्या नाम है, जोश हेजलवुड है वो नहीं खेलेंगे, उनकी जगह पे स्पेंसर जॉनसन और बार्लेट भी अगर आपने ध्यान दिया हो ना तो पिछले मैच में नहीं खेला था, तो वो भी इस मैच में आपको खेलता हुआ नजर आएगा। और उसके अलावा आप देखोगे तो बस ये दो बड़े चेंजेस इस टीम के अंदर, ठीक है। तो देखिए ओपन करेंगे जोश इंग्लिस फ्रेसर मैकगर के साथ, फिर कैमरून ग्रीन, फ्रेसर मैकगर आपके लिए मस्ट नीडेड प्ले होगा, प्लेयर होगा फर्स्ट इनिंग में, ध्यान रख के चलना, ठीक है। उसके बाद Steve Smith, Marnus Labuschagne, Aaron Hardie, Sean Abbott, Will Sutherland, Spencer Johnson, Bartlett और वहीं पे एडम जेम्पा। अब देखिए यहाँ पे इनके पास बॉलिंग अटैक देखिए, एक, ठीक है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात बॉलर्स इनके पास। सात बॉलर्स का मतलब हो गया कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन। अगर मैं मेन बॉलर्स की बात करता हूँ, देखिए हार्डी है ना, हार्डी बॉलिंग तब ही करेगा जब पावर प्ले में स्विंग होगा। अगर स्विंग नहीं है ना तो हार्डी बॉलिंग नहीं करेगा, ध्यान रखना। और वैसे देखिए टीम मैच जीत, पहले ही सीरीज जीत चुकी है, अगर एक्सपेरिमेंट करते तो मैं बोलूँगा नहीं। बाकी अगर इस आ, मतलब पेसर्स को स्विंग मिला तो ग्रीन के ओवर कट होंगे और पावर प्ले में हार्डी दिखेगा, अगर स्विंग हुई तो। और अगर स्विंग नहीं है ना तो फिर आपको कैमरॉन ग्रीन बॉलिंग करता हुआ नजर आएगा, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर ग्रास होगा ना तो फिर तो हार्डी आएगा, और अगर फ्लैट विकेट रहा तो हार्डी नहीं आएगा, इस चीज़ का ध्यान देना, ये बहुत बड़ा रोल है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। और बाकी मेन प्लेयरों में आप देखोगे तो एबट है, स्पेंसर जॉनसन है, बार्लेट को पूरा कंफर्म दस ओवर मिलना चाहिए क्योंकि पिछले मैच में भी सबसे बेस्ट बॉलिंग की थी जो फर्स्ट ओडीआई था, ठीक है। दस ओवर्स में जिसकी हाई पॉसिबिलिटी है ना वो एबट और बार्लेट है, और तीसरे नंबर पे सुथरलैंड है, फिर एडम जेम्पा है, फिर हार्डी और स्पेंसर जॉनसन और कैमरॉन ग्रीन। इस तरीके से इनका बॉलिंग में मतलब बंटवारा होता रहेगा। जो अच्छी बॉलिंग करेगा उसके दस ओवर, जिसने भी हल्की बहुत ख़राब बॉलिंग कर दी उसके ओवर कट जाएंगे। और ये बेंच में दो प्लेयर है, बेन मैकडरमट और लेंस मॉरिस। मैकडरमट में भी खेल ले लेकिन चांस कम है क्योंकि ऑलरेडी टीम की बैटिंग पहले ही काफ़ी अच्छी है। बॉलिंग अटैक में हार्डी मैंने आपको बता ही दिया, अगर स्विंग होगी कंफर्म आएगा, वरना स्पेंसर जॉनसन और बार्लेट पावर प्ले में आएंगे और डेथ ओवर्स में एबट और स्पेंसर जॉनसन और बार्लेट आएंगे। अब यहाँ से हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड कि वेन्यू पे प्लेयरों का ओडीआई का कैसा रिकॉर्ड है। तो इंग्लिश ने कोई मैच खेला नहीं है इस वेन्यू पे, तो पहला मैच होगा। जैक फ्रेसर मैकगर का भी पहला मैच होगा। कैमरून ग्रीन ने इस वेन्यू पे एक मैच खेला जिसमें इक्कीस रन बैटिंग से बॉलिंग की थी जिसमें विकेटलेस था। स्टीव स्मिथ की हम बात करते हैं, स्मिथ का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है और स्मिथ ऑब्वियस ही बात है कंफर्म पिक करने वाले प्लेयरों में आता है। स्मॉल लीग के कंफर्म पिक करने वाले प्लेयरों की अगर मैं बात करता हूँ ना, पूरे ग्यारह है, पूरे ग्यारह प्लेयर कंफर्म पिक करने वालों में बस एक फ्रेसर मैकगर जो है वो थोड़ा विकेट फेंक देता है और लबुशेन जो है वो अगर पहले बॉलिंग आती है तो उतना इंपॉर्टेंट रहता नहीं है, अगर ज़्यादा स्कोर नहीं हुआ तो बैटिंग नहीं आती है, वरना कोई सा भी ऐसा प्लेयर नहीं है जिसको आप ड्रॉप करना चाहोगे, ठीक है। उसके बाद अब बात कर रहे थे हम स्कोर कार्ड और मतलब वेन्यू के रिकॉर्ड की। लबुशेन ने एक मैच खेला जिसमें सात रन है, हार्डी का दोनों जगह पहला मैच होगा ओडीआई का। एबट ने एक मैच खेला जिसमें चार रन बैटिंग और एक विकेट है। Will Sutherland का पहला मतलब मैच होगा, जॉनसन का भी पहला मैच होगा, बार्लेट और वहीं पे जेम्पा की हम बात करते हैं तो इन्होंने एक मैच खेला है जिसमें उसके एक विकेट है। और देखिए स्पिनर्स को यहाँ ज़्यादा हेल्प मिलती नहीं है और उसका यही रीज़न है कि जेम्पा जैसे प्लेयर भी विकेटलेस जा रहे हैं। और यहाँ पे ये दो प्लेयर और है, बेन मैकडरमट और लेंस मॉरिस, जिसमें दोनों का ही ये पहला मैच रहने वाला है। बात करते हैं यहाँ से ऑस्ट्रेलिया के पिछले मैच के जो स्कोर कार्ड है उसमें देखिए टीम के हाईएस्ट स्कोरर थे सीन एबट, और एबट ने बैटिंग ही नहीं बॉलिंग से भी शानदार बॉलिंग की थी, तीन विकेट लिए थे। और उसके अलावा देखिए इनकी तरफ से है ना पिछले मैच में मैथ्यू शॉर्ट जो है वो इंजर्ड हो गए थे, कैमरॉन ग्रीन ने बॉलिंग की नहीं थी, तो इनके जो पांच मेन बॉलर बचे हुए थे ना उन्होंने बॉलिंग की, जिसमें सबसे ज़्यादा विकेट एबट और जोश हेजलवुड ने लिए, बाकी हार्डी को एक विकेट मिला, विल सुथरलैंड को एक, और वहीं पे जेम्पा को आखिरी ओवर में एक विकेट मिला था। सेकेंड लास्ट मैच की हम बात करते हैं, टीम के हाईएस्ट स्कोरर कैमरॉन ग्रीन और वहीं पे स्टीव स्मिथ थे। और बॉलिंग में आप देखोगे ग्रीन ने दो विकेट लिए, एबट ने दो, बार्लेट ने चार विकेट लिए और वहीं पे मैथ्यू शॉर्ट विकेटलेस, जेम्पा एक विकेट और वहीं लेंस मॉरिस विकेटलेस। ठीक है, ये पिछले दोनों मैचेस का स्कोर कार्ड आ गया जिसमें आपको पता लग गया कि बैटिंग में बंदा किस तरीके का परफॉर्मेंस दिखाया पिछले मैच में, कब वो आएगा और स्विंग में क्या होगा, बॉलिंग में कौन मेन बॉलर है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अब हम बात करते हैं हमारी टीम की। देखिए फाइनल जो स्मॉल लीग की टीम होगी ना वो Telegram Channel पे मिलने वाली है, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है। तो कोई भी ऐसा बंदा हो जो वीडियो को देख रहा हो और टेलीग्राम से नहीं जुड़ा हो तो टेलीग्राम से जरूर ज्वाइन कर लेना। मैं आपको पहले ही क्लियर कर चुका हूँ कि final team, final pitch report और जो भी कोई अपडेट होगा वो आपको यहीं पे मिलने वाला है। चलिए डेमो टीम देखते हैं, लेकिन उससे पहले मैंने अगर आपको याद हो तो एक चीज़ बताई थी कि वीडियो के अंदर है ना गिव अवे है, ठीक है, बहुत अगर आपने स्टार्टिंग से वीडियो देखी हो तो आपको मालूम होगा। देखिए इस वीडियो पे जिस बंदे ने पहला लाइक और पहला कमेंट किया वो बंदा इस गिव अवे का विनर है। इस गिव अवे में क्या था, तीन प्रोडक्ट थे जिसमें फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट। ये जो दूसरा प्रोडक्ट है वो ये है कि जैसे आप वीडियो देख रहे हो आपको एक कमेंट करना है, ठीक है, अगर आपके उस कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक आते हैं, सबसे ज़्यादा लाइक आते हैं तो आप विनर होंगे। कमेंट पे सबसे ज़्यादा लाइक आते हैं तो आपको ये प्राइज मिलेगा। अब हम बात करते हैं तीसरी, तो मैं ना एक रैंडम बंदा सेलेक्ट करूंगा। देखिए आप कमेंट करते हो, अब ज़रूरी नहीं है कि आपके कमेंट में सबसे ज़्यादा लाइक आए ही, है ना। तो मैं जो है ना रैंडमली एक बंदे को सेलेक्ट करूंगा और उसको भी प्राइज दूंगा। तो कमेंट तो आपको करके जाना है, चाहे लाइक आए चाहे लाइक नहीं आए, क्योंकि रैंडमली मैं एक बंदा सेलेक्ट करूंगा। और दूसरी बड़ा पॉइंट ये है कि जो बंदा एक विनर आ चुका है वो एक वीक तक विनर नहीं बनेगा, एक वीक तक वो विनर नहीं बनेगा, बस एक बंदा एक वीक तक एक ही बार विनर बनेगा, ठीक है। और उससे भी बड़ा पॉइंट क्या है पता है कि ये गिव अवे सेम डे में क्लियर है, यानी कि आज जो है ये मैच स्टार्ट होगा ना छः, सात, छः फरवरी को, तो छः फरवरी को ही विनर डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। और तीन दिन बाद अमेजोन उनके घर पे प्राइस पहुंचा देगा। ये सबसे बड़ा मतलब इस गिव अवे का फायदा है कि सेम डे क्लियर है। हाँ, गिव अवे की कंडीशन जो है वो ध्यान देना। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब, दूसरा वीडियो को लाइक, तीसरा आपको एक कमेंट करना है और चौथा ये कि आपको प्रोफाइल पे लोगो जरूर लगाना है। अगर आप लोगो नहीं लगाते हो ना तो फिर आपको प्राइज नहीं मिलेगा। लोगो कौन सा, चैनल का लोगो, जो यूट्यूब चैनल है अपना IKMxCRICKET, इसका लोगो लगाना है आपकी प्रोफाइल पे, तभी मैं उन्हीं बंदों को सिलेक्ट करूंगा फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट जिन्होंने लोगो लगा रखा है, और जो नहीं लगाएंगे और फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट भी करेंगे तो भी प्राइज नहीं मिलेगा, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। चलिए फिलहाल के लिए हम डेमो टीम देख लेते हैं, अ, बाकी फाइनल टीम तो जो है मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर ही दूंगा। देखिए मैं जो टीम बनाऊंगा ना वो अभी फिलहाल के लिए तो डेमो दे रहा हूँ, बाकी पिच रिपोर्ट के हिसाब से टीम होगी। विकेट कीपिंग में इंग्लिश और शाई होप को लिया हुआ है। इंग्लिश तो इंपॉर्टेंट वैसे भी होगा ही, अगर वेस्ट इंडीज ने ज़्यादा स्कोर नहीं किया तो ये अकेला पूरा स्कोर कर देगा, और फिर विकेट कीपिंग का भी इसके पास बैकअप है, और शाई होप वेस्ट इंडीज का सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर, तो मैंने इन तीनों को लिया, दोनों को लिया हुआ है। बैटिंग में आप लोग आओगे देखिए ड्रीम इलेवन पे टीम अलग बनेगी और लीग इलेवन पे टीम अलग बनेगी, ठीक है। फिलहाल जो मैं अभी आपको टीम दे रहा हूँ वो लीग इलेवन की है, लेकिन मैं जो है ना फाइनल जो टीम दूंगा वो दोनों की दूंगा, ड्रीम इलेवन की भी और लीग इलेवन की भी। फिलहाल लीग इलेवन की टीम दे रहा हूँ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। स्मिथ, कार्टी और वहीं पे फ्रेसर मैकगर्क, ठीक है। और ऑलराउंडर सेक्शन में आप लोग आओगे तो रोमारियो शेफर्ड और वहीं पे कैमरॉन ग्रीन। आरोन हार्डी को कंफर्म लूंगा मैं, लेकिन पिच की कंडीशन के बेस पे। उसके बाद बॉलिंग में आप लोग आओगे तो सीन एबट को मैंने टीम के अंदर इंक्लूड किया हुआ है, अल्जारी जोसेफ को मैंने टीम के अंदर इंक्लूड किया हुआ है, स्पेंसर जॉनसन और वहीं पे बार्लेट। ये मेरी स्मॉल लीग की टीम है सेवन फोर की। अगर आप ड्रीम इलेवन पे खेलते हो आपको दो चेंज करने हैं, पहला कैसे कार्टी को हटाना है और दूसरा जैक फ्रेसर मैकगर्क को हटाना है। इनको हटा के पहला आपको पिक करना है यहाँ पे रोस्टन चेज और दूसरा आपको पिक करना है आरोन हार्डी, ये ध्यान देना, ठीक है। जेम्पा को हम लेंगे जब ऑस्ट्रेलिया पहले बैटिंग करेगी, ठीक है। फिलहाल के लिए डेमो टीम है, बाकी जो भी चेंजेस होंगे टेलीग्राम पे मैं इन्फॉर्म कर दूंगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना। और उसके अलावा गिव अवे में भी पार्टिसिपेट करना, और आने वाले वीडियोस में भी ये गिव अवे होंगे, तो अगर आप फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट से बच मतलब रह गए हो तो आने वाली वीडियोस में ये गिव अवे अवेलेबल होंगे, तो उसमें आप सब्सक्राइब अगर करते हो तो वो प्राइज आपके आने के चांस बढ़ जाएंगे, ठीक है। चलिए, और जिस दूसरी बात ये, जिसने लीग इलेवन डाउनलोड नहीं किया, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, सेवन फोर के लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है, आप चाहो तो कर सकते हो या टेन वन की भी टीम आने वाली, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो के अंत तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।